नमस्कार, मेरा नाम दिनेश आनंद है और आप देख रहे हैं बायोग्राफी बाय आनंद। तो आज इस वीडियो में बातें एक ऐसे प्रधानमंत्री की जिनका नाम सुनकर दुनिया भर के दहशतगर्दों की सांसें अटक जाती हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं Israel के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu की, जो एक जमाने में एलिट कमांडो हुआ करते थे और केवल उन्हें देखने भर से दुश्मनों के पसीने छूट जाते थे। आज Israel की तरफ आंख उठाने से पहले दुश्मन एक बार नहीं हजार बार सोचता है। जिस दिन से बेंजामिन ने सत्ता संभाली उसी दिन से Israel के दुश्मनों की उल्टी गिनती भी शुरू हो गई। हालिया उदाहरण हमास के आतंकियों से जुड़ा है, जिसके ठिकाने पर Israel के ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। लेकिन इस लड़ाई में Iran द्वारा Israel पर हमले के बाद Israel ने भी Iran पर हमला करके साफ संदेश दे दिया है कि हम आतंकवाद को किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्नीस सौ छियानवे में अपनी जबरदस्त लोकप्रियता के चलते netanyahu सबसे कम उम्र में Israel के प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचने में सफल रहे। उन्नीस सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ निन्यानवे तक Benjamin Netanyahu Israel के पीएम रहे, लेकिन अमेरिकी प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन का फिलिस्तीन और Israel के बीच हुए शांति समझौते को बरकरार रखने का इतना दबाव था कि वो कुछ नहीं कर सके। यही वजह थी कि Israel आतंकियों की चोट से कराह उठा और दो हज़ार नौ में बेंजामिन की सत्ता में फिर वापसी हुई। Benjamin Netanyahu का जन्म उन्नीस सौ उनचास को तेल अवीव में हुआ था और उनकी युवावस्था के कुछ साल यरूशलेम में भी गुजरे। उन्हें बीबी के नाम से भी बुलाया जाता है। netanyahu Israel के पहले ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनका जन्म उन्नीस सौ अड़तालीस में देश की स्थापना के बाद हुआ। netanyahu के तीन भाई बहनों में दूसरे नंबर के बेंजामिन ने अपनी स्कूली पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्नीस सौ सड़सठ में देश की सेना को ज्वाइन कर लिया। अठारह साल की उम्र में सेना में शामिल होने वाले netanyahu पांच साल तक खतरनाक साइरट मतकल नाम की स्पेशल फोर्स के स्पेशल कमांडो भी रहे। इस दौरान netanyahu ने ऑपरेशन इन्फर्नो, ऑपरेशन गिफ्ट और ऑपरेशन इसोटॉप सहित कई बड़े सैन्य अभियानों में भाग लिया। इसके अलावा बेंजामिन ने वॉर ऑफ आट्रिशन, योम किप्पुर जैसे बड़े युद्धों में इजरायली सेना की ओर से भाग भी लिया, लेकिन किप्पुर के युद्ध में इनकी वीरता को देखते हुए बेंजामिन को कैप्टन का तमगा देकर सम्मानित भी किया गया।
उस दौर में सेना की वर्दी और कमांडो के रूप में netanyahu की आकर्षक तस्वीरें Israel के युवाओं के बीच खासी लोकप्रिय हुआ करती थीं। खासकर युवतियों के बीच शानदार कद काठी वाले netanyahu का जबरदस्त क्रेज था। 1972 में सेना से अलग होने के बाद netanyahu हायर स्टडीज के लिए अमेरिका चले गए। netanyahu ने यहां बॉस्टन स्थित मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी एमआईटी से आर्किटेक्चर में ग्रेजुएशन और बिजनेस में मास्टर की डिग्री भी हासिल की। इसके अलावा उन्होंने एमआईटी और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से राजनीति विज्ञान की भी पढ़ाई की। netanyahu के बड़े भाई योनातन netanyahu भी इजरायली सेना में कैप्टन थे। योनातन दुनिया के सबसे खतरनाक मिशन ऑपरेशन एटम्बी को अंजाम देने वाली टीम के कमांडर भी रहे थे। हम आपको यह बताना चाहते हैं कि ऑपरेशन एटम्बी या थंडरबोल्ट आतंकवादियों द्वारा युगांडा में कैद इजरायली लोगों को छुड़ाने के लिए साल 1976 में चलाया गया था और इसी मिशन के दौरान योनातन की जान चली गई थी। उनकी मौत के बाद उनके सम्मान में इस मिशन का नाम ऑपरेशन योनी रख दिया गया। अमेरिका से अपनी पढ़ाई पूरी कर netanyahu जब वापस लौटे तो भाई योनातन की याद में योनातन एंटी टेररिस्ट इंस्टीट्यूट बनाया। netanyahu पर भाई की मौत का बेहद गहरा असर हुआ और यहीं से उन्होंने आतंकवाद से लड़ने का मन भी बना लिया। कुछ ही वक्त बाद netanyahu ने राजनीति का रुख किया और लिकुड पार्टी से नेसेट के सदस्य यानी सांसद बने। साथ ही 1993 में netanyahu लिकुड पार्टी के प्रमुख भी बनाए गए। आगे संपन्न हुए चुनाव में netanyahu के निवर्तमान लेबर पार्टी के उम्मीदवार शिमोन पेरेज को चुनाव में करारी शिकस्त दी। 1996 में अपनी जबरदस्त लोकप्रियता के चलते वह सबसे कम उम्र में देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचने में भी सफल रहे। महज तीन साल बाद 1999 में हुए आम चुनावों में उन्हें लेबर पार्टी के उम्मीदवार एहुद बराक के हाथों हार का मुंह देखना पड़ा और इसके बाद उन्होंने प्राइवेट सेक्टर की ओर रुख किया। जानकारों का कहना है कि benjamin netanyahu ज्यादा दिनों तक राजनीति से दूर नहीं रह सके और 2002 में एक बार फिर वापस लौटे और प्रधानमंत्री एरियल शोरेन की सरकार में विदेश और वित्त मंत्री का पद भी संभाला। 2009 में हुए आम चुनाव में benjamin netanyahu गठबंधन सरकार में दूसरी बार प्रधानमंत्री बने और साल 2013 के चुनाव में पूर्ण बहुमत के साथ तीसरी बार प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचे।
वर्षों तक Israel के प्रधानमंत्री रहने वाले netanyahu की लोकप्रियता अपने देश में लगातार बढ़ती रही और यही वजह रही कि साल 2015 में हुए आम चुनाव में भारी जीत के बाद एक बार फिर उन्हें प्रधानमंत्री बनाया गया और इसके साथ ही चौथी बार Israel के प्रधानमंत्री बने benjamin netanyahu ने देश के संस्थापक रहे बेन गुरियर के चार बार प्रधानमंत्री के रिकॉर्ड की बराबरी भी कर ली। प्रधानमंत्री के रूप में netanyahu की पांचवीं पारी मई 2020 में शुरू हुई। इस दौरान उन्होंने बेनी गेंज की पार्टी ब्लू एंड व्हाइट के साथ गठबंधन में सरकार बनाई। 2022 में हुए आम चुनावों के बाद एक बार फिर netanyahu ने गठबंधन की सरकार बनाई और छठी बार दिसंबर 2022 में Israel के प्रधानमंत्री बने। Israel के प्रधानमंत्री netanyahu ने तीन शादियां की। netanyahu की पहली शादी मिरियम बिजमैन से हुई, जिनसे पहली बार वो Israel में ही मिले थे। दोनों से एक बेटी है जिसका नाम नोआ है। बिजमैन जब गर्भवती थी तभी netanyahu की मुलाकात ब्रिटिश छात्रा फ्लेयर कार्टेस से हुई और दोनों का अफेयर शुरू हो गया। अफेयर की जानकारी होते ही बिजमैन ने netanyahu से अपनी राहें अलग कर ली और जल्द ही दोनों का तलाक हो गया। 1981 में netanyahu ने कार्टेस से दूसरी शादी की और वैवाहिक बंधन में बंध गए। हालांकि यह बंधन भी ज्यादा दिन तक नहीं चल सका और इस दंपत्ति का उन्नीस सौ चौरासी में तलाक हो गया। कुछ ही समय बाद सारा बेन आर्तजी netanyahu की जिंदगी में तीसरी पत्नी के रूप में सबके सामने आई। सारा तलाकशुदा थी और जब दोनों की मुलाकात हुई तब वह फ्लाइट अटेंडेंट की नौकरी कर रही थी। सारा और netanyahu ने उन्नीस सौ इक्यानवे में शादी की, जिनसे दो बच्चे यायर और अनवेर हुए। netanyahu कई भाषाओं के जानकार भी हैं। उन्होंने हिब्रू और अंग्रेजी में कई किताबें भी लिखी हैं, जिनका अनुवाद रूसी, फ्रेंच, अरबी, जापानी जैसी भाषाओं में भी हुआ है। इधर 7 अक्टूबर 2023 को हमास के लड़ाकों ने इजरायली शहर किबुत्स, सैन्य अड्डों और सीमाई शहरों पर जबरदस्त हमला किया। इन लड़ाकों ने करीब 240 इजरायली और विदेशी नागरिकों को बंधक बनाया और उन्हें अपने साथ गाजा ले गए। हमास के इन लड़ाकों ने हवाई और जमीनी हमले भी किए, जिसमें करीब 1200 इजरायली नागरिकों की जानें चली गईं। इजरायली मीडिया के मुताबिक करीब 360 मौतें Israel की नोटा फेस्टिवल साइट पर हुई, जहां बेखबर इजरायली त्योहार का जश्न मना रहे थे।
हमास के इस हमले का Israel ने ऐसा जवाब दिया कि गाजा में एक दो हजार नहीं बल्कि चौबीस हजार से भी ज्यादा फिलिस्तीनियों की जानें चली गईं, जिसमें बड़ी संख्या महिलाओं और बच्चों की रही। इसके अलावा करीब साठ हजार के आसपास फिलिस्तीनी भी गंभीर रूप से घायल हुए। अपने नागरिकों के लगातार बढ़ते दबाव और आतंक को करारा जवाब देने के इरादे के साथ प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu ने हमास के खात्मे की मंशा के साथ गाजा पर एयर स्ट्राइक शुरू किया। स्कूल, अस्पताल से लेकर शरणार्थी कैंपों तक पर इजरायली सेना ने बम बरसाए और इजरायली स्ट्राइक में फिलिस्तीनियों के करीब चार लाख घर जमींदोज हो गए। Israel और फिलिस्तीन का संघर्ष कोई नया नहीं है। इनके संघर्ष की कहानी दशकों पुरानी है। वेस्ट बैंक और गाजा का इलाका हमेशा से ही Israel और फिलिस्तीन के बीच खूनी जंग का मुख्य कारण रहा है। वेस्ट बैंक और गाजा को फिलिस्तीनी क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है। इसी गाजा को लेकर Israel और फिलिस्तीन में अक्सर ठन जाती है। आज इस वीडियो में हम आपको Israel, फिलिस्तीन, हमास और Iran के बारे में भी बताएंगे कि आखिर किन वजहों से लोगों को ऐसा लगता है कि दुनिया इस वक्त विश्व युद्ध के मुहाने पर खड़ी है और लड़ाई है कि थमने का नाम ही नहीं ले रही। दरअसल 1948 से पहले Israel नाम का कोई भूभाग ही नहीं था। उस वक्त ब्रिटेन ने अरब देश को दो भागों में बांट दिया। अभी जहां Israel है वो पहले फिलिस्तीन था और पूरा इलाका इस्लाम धर्म से प्रभावित था। ब्रिटिश समेत दुनिया की कई ताकतों ने फिलिस्तीन को तीन भागों में बांट दिया। दुनिया के इतिहास में यह पहला मौका था जब यहूदियों के लिए एक स्थायी ठिकाना बनाया गया। Israel के नाम से उनके लिए एक नए देश का गठन हुआ और इसके पहले यहूदियों का अपना कोई देश नहीं था। दरअसल जिस दौर में फिलिस्तीन को बांटा जा रहा था उस समय फिलिस्तीन की कुल जमीनों के तीन हिस्से किए गए। पहला हिस्सा यानी कुल जमीन का चौवालीस फीसदी Israel को दिया गया, अड़तालीस फीसदी फिलिस्तीनियों के हिस्से में आया और बाकी के आठ फीसदी हिस्से को यूएन ने अपने कब्जे में रखा। इस पर ना तो Israel का हक था और ना ही फिलिस्तीन का, और यहीं से सारा विवाद शुरू हुआ। यहां सबसे बड़ा सवाल है कि Israel और फिलिस्तीन के बीच हमास कौन है। दरअसल हमास एक फिलिस्तीनी उग्रवादी संगठन है जो गाजा पट्टी के कुछ क्षेत्रों को अपने नियंत्रण में रखता है।
हमास गाजा को पूरी तरह से इस्लामिक स्टेट बनाना चाहता है। 25 साल तक अपने कब्जे में रखने के बाद Israel ने गाजा पर 2007 में अपना कब्जा छोड़ा और राजकीय जिम्मेदारी फिलिस्तीन को दे दी। हमास फिलिस्तीन का एक शक्तिशाली संगठन है जो अपने पास फौज रखता है, साथ ही सत्ता पर भी इसका कब्जा है और 2007 से गाजा पर हमास का ही शासन चल रहा है। इस दौरान हमास ने Israel के साथ कई संघर्ष किए। इस युद्ध के बीच Israel ने भी हमास पर कई जवाबी हमले किए हैं, तो वहीं कट्टरपंथ के चलते Israel, अमेरिका, यूरोपीय संघ समेत अन्य देशों ने भी हमास को एक आतंकवादी समूह घोषित कर रखा है। Israel और हमास के बीच जंग का एक बड़ा कारण गाजा पट्टी है और आपकी जानकारी के लिए यह जानना भी जरूरी है कि गाजा पट्टी Israel, मिस्र और भूमध्य सागर के बीच 41 किलोमीटर लंबा और 10 किलोमीटर चौड़ा एक क्षेत्र है, जिसके एक तरफ मिस्र है, दूसरी तरफ Israel और तीसरे साइड से यह भूमध्य सागर से घिरा हुआ है। यह दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाले क्षेत्रों में से एक है। Iran और Israel में कभी बहुत गहरी दोस्ती थी। Iran से तेल खरीदने में Israel अव्वल था, पर यह सिलसिला कुछ सालों तक ही चला। ईरानी विद्रोह के बाद जैसे ही वहां के शासक शाह रजा पहलवी ने गद्दी छोड़ी और शिया नेता अयातुल्लाह खुमैनी Iran के प्रमुख बने तो सब खत्म हो गया। Iran के नए राष्ट्र प्रमुख ने इसे पूर्ण रूप से इस्लामिक राष्ट्र घोषित कर दिया और अमेरिका से दूरी बना ली। Israel के रिश्तों को तोड़ने में कहीं ना कहीं उसकी अमेरिका से दोस्ती भी एक प्रमुख कारण रही। Iran की नफरत इस हद तक दिखी कि सत्ता संभालते ही उसने उसी भवन में फिलिस्तीन का दूतावास खोल दिया जिसमें Israel का दूतावास हुआ करता था। इसका उद्घाटन करने के लिए फिलिस्तीनी मुक्ति संगठन के प्रमुख यासिर अराफात आनन फानन में Iran पहुंच गए और इजरायली दूतावास को खत्म कर दिया गया। दूतावास में तैनात करीब तीन दर्जन अधिकारी कर्मचारी Iran में छिपकर अपनी जान बचाते रहे, लेकिन अमेरिका के हस्तक्षेप के बाद उन्हें किसी तरह से Iran से सुरक्षित बाहर निकाला जा सका। सत्ता परिवर्तन और अचानक हुए इस बदलाव के बाद Israel को बड़ा आर्थिक नुकसान हुआ और दोनों के बीच रिश्ते तल्ख होते गए। Iran के नए शासक और उनके सहयोगियों को लगता है कि Israel, अमेरिका और उनके मित्र देश मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन हैं और Iran की सुरक्षा के लिए ये खतरा है। Iran ने फिलिस्तीन की आज़ादी को भी अपने एजेंडे में सबसे ऊपर रखा। जब उन्नीस सौ बेरासी में Israel ने लेबनान पर धावा बोला तो Iran ने भी अपने सैनिक उतार दिए।
उधर सत्ता परिवर्तन के साथ ही Iran ने ऐसे चरमपंथी समूहों की मदद भी शुरू की जो Israel के खिलाफ काम कर रहे थे। हमास, हिजबुल्लाह जैसे चरमपंथी संगठनों को ट्रेनिंग, पैसा और हथियारों से लगातार मदद के बारे में Israel कहता रहा है। हालांकि Iran ने सार्वजनिक तौर पर कभी स्वीकार नहीं किया कि वह चरमपंथी समूहों की मदद करता है, लेकिन दुनिया भर की खुफिया एजेंसियां इस सच को जानती हैं। बहरहाल, एक सैनिक से Israel के प्रधानमंत्री बने Benjamin Netanyahu ने हमास और Iran पर जवाबी कार्रवाई कर दुनिया को यह संदेश दे दिया है कि वो आतंकवाद के खिलाफ हैं और अगर कोई उन पर हमले करेगा तो वे उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो ये थी कहानी Israel के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu की। बायोग्राफी सीरीज में हमारे साथ जुड़े रहने के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे ऐसे ही वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए आपको आपके सामने दिख रहे बेल आइकन को दबाना न भूलें। इस वीडियो से संबंधित अगर आपके पास कोई सुझाव हो तो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। अपने अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।